तो कैसे हो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे डब्ल्यू बी के बारे में। तो डब्ल्यू बी सी का मेन फंक्शन बॉडी की प्रोटेक्शन करना होता है। हमारे आसपास लाखों करोड़ों बैक्टीरिया मौजूद हैं, लेकिन हमें हम में से बहुत कम लोगों को ही इन्फेक्शन होता है इन डब्ल्यू बी सीज़ की वजह से ही, क्योंकि ये ही मोस्ट ऑफ द बैक्टीरिया से हमारी प्रोटेक्शन करते हैं। सो डब्ल्यू बी सीज बेसिकली दो कैटेगरी में डिवाइड होती है, on the basis of presence और एब्सेंस ऑफ granules. जिनमें granules प्रेजेंट होती है उनको हम granulocytes बोलते हैं, और जिनमें granules एब्सेंट होते हैं हम उन्हें Agranulocytes बोलते हैं। सो बेसिकली हमारे पास तीन granulocytes हैं। इनको इस बेसिस पे डिवाइड किया जाता है कि इनके granules कौन सा stain लेते हैं। सो सो न्यूट्रोफिल के granules acidic and basic दोनों स्टेन्स शो करते हैं, लेकिन एसिडोफिल के ओनली acidic stain शो करता है और बेसोफिल के basic stain शो करता है। जब हम डिफरेंशियल ल्यूकोसाइटिक काउंट करते हैं तो हमको हर डब्ल्यूबीसी के Nucleus की MORPHOLOGY पता होनी चाहिए, क्योंकि उसी के बेसिस पर हम सारे डब्ल्यूबीसीज को एक दूसरे से डिफ्रेंशिएट करते हैं। Agranulocytes में हमारे पास सिर्फ दो ही सेल्स हैं, मोनोसाइट और Lymphocytes. इनमें कोई granules तो होते नहीं हैं, तो हम इन्हें Nucleus की मदद से ही डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं। हम बस हर सेल के बारे में थोड़ा-थोड़ा जानेंगे, क्योंकि इसके बारे में डिटेल में बताना तो इस वीडियो में पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो हमारी पहली सेल है न्यूट्रोफिल। तो न्यूट्रोफिल को जब हम Leishman stain से stain करते हैं तो वो eosin और methylene blue दोनों stain ले लेता है, जिसकी वजह से उसके क्रिस्टल जो हैं वो pink as well as blue दिखाई देते हैं। इनका जो Nucleus होता है वो multilobed होता है और ये टोटल डब्ल्यूबीसी के 50 टू 70% नॉर्मली प्रेजेंट होते हैं। ये स्टेनिंग के वक्त ऐसे दिखते हैं। अब इनके ये multilobe nucleus से ही इनकी पहचान कर सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट सेल हमारे पास आती है इओसिनोफिल। जब इओसिनोफिल को Leishman stain से stain करते हैं तो वो सिर्फ acidic eosin डाई लेती है। इसका जो Nucleus होता है वो स्पेक्टिकल शेप का होता है और ये टोटल डब्ल्यूबीसी के महज दो से चार परसेंट होता है। सो, ये जब हम स्टेनिंग में ये कुछ ऐसे दिखते हैं, देखो इनके पिंक granules और स्पेक्टिकल शेप्ड Nucleus एकदम इजीली विजिबल होते हैं। Granulocytes में हमारे तीसरे सेल आता है बेसोफिल। इसके granules बेसिक डाई से stain होते हैं। इसका जो Nucleus होता है वो बाइलोब्ड होता है। ये टोटल डब्ल्यूबीसी के महज एक परसेंट को कवर करता है। तो स्टेनिंग के बाद हम इन बेसोफिल्स को इनके बेसिक blue granules और बाइलोब्ड Nucleus के सहारे पहचान सकते हैं। अब बात करते हैं Agranulocytes की, तो इसमें पहली सेल आती है मोनोसाइट। मोनोसाइट सबसे बड़ी डब्ल्यूबीसी है। इसका जो Nucleus होता है वो किडनी शेप का होता है। ये टोटल डब्ल्यूबीसी के दो से छः परसेंट को कवर करती है। जब हम स्टेन करते हैं स्लाइड को तो ये अलग ही अप्रिशिएट हो जाती है क्योंकि ये सबसे बड़ी सेल दिखती है जब आरबीसी के बीच में सबसे बड़ी सेल यही दिखती है। स्टेनिंग के बाद Monocytes का किडनी शेप Nucleus एकदम अलग ही समझ में आता है। हमारी आखिरी सेल है लिम्फोसाइट। लिम्फोसाइट बेसिकली दो हिस्सों में डिवाइडेड रहते हैं on the basis of their shape. तो हमारे पास एक होता है लार्ज लिम्फोसाइट और होता है एक होता है स्मॉल लिम्फोसाइट। तो जो लार्ज लिम्फोसाइट होता है वो वो आरबीसी से डेढ़ गुना के आसपास बड़ा रहता है और जो स्मॉल लिम्फोसाइट होता है वो आरबीसी के करीब करीब इक्वल ही होता है। दोनों को डिफ्रेंशिएट करने का जो फीचर होता है वो प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ cytoplasmic रिंग होता है। लार्ज लिम्फोसाइट में एक साइटोप्लाज्मिक रिंग अलग से समझ में आती है, लेकिन स्मॉल लिम्फोसाइट में वो रिंग एबसेंट होती है। तो स्टेनिंग के बाद की ये कुछ इमेजेस हैं लार्ज और स्मॉल Lymphocytes की। इसमें ये cytoplasmic रिंग है, इन्हीं से हम लार्ज लिम्फोसाइट और स्मॉल लिम्फोसाइट को पहचान सकते हैं। सो, हमने जो इतना सब कुछ पढ़ा हम उसको सिर्फ एक पिक्चर की मदद से याद करने वाले हैं। हाँ दोस्तों, सिर्फ एक पिक्चर की मदद से। तो दोस्तों ये है वो पिक्चर। इसमें एक बंदर है जिसने केला पकड़ा हुआ है। तो हम क्या चाहते हैं, हम इस बंदर को केला नहीं खाने देना चाहते हैं। क्यों? किस क्योंकि इससे उसका पेट खराब हो जाएगा। तो इसी को हम इंग्लिश में कैसे बोल सकते हैं? Never let monkey eat banana. दोस्तों इसी लाइन की मदद से सारे सारे Leukocytes को हम लोग याद करने वाले हैं in their descending order. Never के एन से हम याद रखेंगे न्यूट्रोफिल, लेट के एल से Lymphocytes, मंकी के एम से Monocytes, ईट के ई से Eosinophils और बनाना के बी से Basophils. हाँ दोस्तों, सिर्फ एक लाइन की मदद से हमने सारे लिम्फोसाइट को इतनी ईजीली याद कर लिया। तो दोस्तों ऐसे यूज़फुल कंटेंट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।